फ्रेंड्स, हम जिंदगी भर देखिए मेरे हाथ में ये लाल हरे कितने अच्छे नोट लग रहे हैं, इसके लिए हम बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन ये नोट हमें कहाँ पर इन्वेस्ट करने चाहिए, हम अपनी कमाई हुई जो भी हमारी संपत्ति है उसको कहाँ पर इन्वेस्ट करें, ये सबसे महत्वपूर्ण है। तो इसके लिए देखिए मैं आपको बताऊंगा, एक विश्व प्रसिद्ध पुस्तक है, देखिए आपने देखी होगी, rich dad poor dad. ये रॉबर्ट टी कियोसाकी की विश्व प्रसिद्ध पुस्तक है और इसका जो दूसरा अध्याय है, देखिए दूसरा अध्याय, अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते हैं। तो इस पुस्तक में रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि अगर हम स्वयं जिंदगी भर मेहनत करेंगे तो हम बूढ़े होने तक काम करते रहेंगे, लेकिन जो हमारा पैसा है उसको हम सही जगह इन्वेस्ट करें तो वो पैसा हमारे लिए काम करेगा, हमें फिर काम करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हम इस वीडियो में जानेंगे वो कौन से तरीके हैं, वो कौन से माध्यम हैं जहां हम अपने मेहनत से कमाए हुए पैसे को रख सकते हैं और उसमें हमें बहुत अच्छा रिटर्न मिले। तो हमारे लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण होगा कि जो पैसा हमने कमाया है बड़ी मेहनत से, वो हमारे लिए काम करे और बहुत अच्छा हमें रिजल्ट दे, बहुत अच्छा रिवार्ड दे। तो इसके लिए हम इस वीडियो में विस्तार पूर्वक जानते हैं कि वो कौन-कौन से माध्यम है, कौन-कौन से तरीके हैं जिसमें हम अपने पैसे को सही जगह इन्वेस्ट कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, हमारा जो सिस्टम है इसमें हमें पैसा कमाना तो सिखाया जाता है, हमें बचपन से ही कहा जाता है कि पैसा कमाना बहुत आवश्यक है और आज के समय में वास्तव में है भी, पैसा बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसके बिना हम एक पल भी नहीं रह सकते हैं। लेकिन पैसा कमाने से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है पैसा बचाना, और वो हमें नहीं सिखाया जाता है। और अगर कहा भी जाता है कि हमें बचत करनी चाहिए तो लेकिन कैसे बचाना है ये हमें हमारे एजुकेशन सिस्टम में कहीं भी नहीं सिखाया जाता है। तो आइए आज हम इस वीडियो में सीखेंगे किस प्रकार से हम अपने पैसे को सही जगह इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब बात आती है कौन सिखाएगा आपको कि आपको अपना पैसा कहाँ लगाना चाहिए। तो इसको सिखाने के लिए फाइनेंशियल प्लानर होते हैं। लेकिन ये जो फाइनेंशियल प्लानर होते हैं, देखिए जो आपकी टोटल वेल्थ होती है उसका एक परसेंट लेते हैं। जैसे कि आपकी टोटल वेल्थ, जैसे आपका मकान है, ज़मीन है, आपका शेयर मार्केट में निवेश है या गोल्ड में इन्वेस्टमेंट में कहीं भी है, तो ये सभी मिलाकर के माना दो करोड़ की अगर आपकी वेल्थ है तो उसका एक परसेंट बीस लाख रुपए होता है, जो कि बहुत ही अधिक होता है। लेकिन हम सब ये फाइनेंशियल प्लानिंग करने के लिए किसी फाइनेंशियल प्लानर को हायर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनको काफ़ी अधिक मात्रा में हमें फीस देनी पड़ती है। तो अब आपको कौन सिखाएगा ये सब? ये प्लानिंग आप स्वयं करेंगे। जी हाँ, आज आप इस वीडियो में सीखेंगे कि किस प्रकार से हम हमारी मेहनत से कमाया हुआ जो पैसा है उसको कैसे इन्वेस्ट करेंगे और उसको हम कहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे। तो देखिए बहुत आसान तरीका आप इस वीडियो में सीखेंगे। अगर आपको अमीर बनना है और अगर अपना पैसा सही जगह इन्वेस्ट करना है तो उसके लिए आप जो देखिए हमारा जो फाइनेंशियल सिस्टम है ये एक भूल भुलैया के रूप में है, ये हमें भटकाते रहता है हमारा जो सिस्टम है। देखिए सिस्टम में चाहे पूरे संसार की बात करें हम, सरकारें होती हैं, बैंकिंग सिस्टम होता है, फाइनेंशियल सिस्टम होता है, ये हमें इधर उधर भटकाता रहता है। जैसे भूल भुलैया में आदमी दिन भर भटकते रहता है लेकिन कहीं भी नहीं पहुंचता है। अगर हम जैसा कि आज तक करते आए हैं, बड़ी मेहनत से हम लोग पैसा कमाते हैं लेकिन उसको सही जगह नहीं लगाते हैं। मैंने शुरू में भी आपको कहा था rich dad poor dad, Robert T Kiyosaki की एक पुस्तक है जो कि फाइनेंशियल सिस्टम में बाइबल के समान मानी जाती है। तो उसमें भी स्पष्ट कहा गया है कि आप जो भी पैसा कमाते हैं उस पैसे को आप ऐसी जगह इन्वेस्ट करें जहां से वो पैसा आपके लिए कमा के दे। तो ये सब हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो देखिए, आज तक हमारा जो फाइनेंशियल सिस्टम है ये क्या है, हमें छोटी मोटी बचत योजनाओं में हमको भटकाते रहता है और हम सही जगह इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाते हैं। तो देखिए, इन्वेस्टमेंट दो तरीके का होता है, एक तो होता है नॉर्मल इन्वेस्टमेंट, दूसरा होता है रियल इन्वेस्टमेंट। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं नॉर्मल इन्वेस्टमेंट की। तो नॉर्मल इन्वेस्टमेंट क्या होता है, देखिए जो हम आज तक करते आए हैं, इसमें हमें जो रिटर्न है तीन से आठ प्रतिशत तक लगभग मिलता है या इससे भी कम हो सकता है। और जो रियल इन्वेस्टमेंट है इसमें देखिए दस परसेंट से ऊपर ही मिलता है और हज़ार परसेंट, एक लाख परसेंट तक भी इसमें रिटर्न मिल सकता है। जी हाँ, आप इसमें आश्चर्यचकित ना होइए, अभी देखते हैं हम। नॉर्मल इन्वेस्टमेंट में होता क्या है, जैसे देखिए सेविंग अकाउंट, आपका जो बचत खाता है दो ढाई तीन परसेंट का ब्याज जिसमें मिलता है। एफडी, आज के समय में कोरोना काल में तो एफडी में क्या है बहुत कम ब्याज हो गया है, तीन चार परसेंट पाँच छः परसेंट ब्याज मिलता है एफडी में भी। दूसरा नॉर्मल इन्वेस्टमेंट है, जैसे हम लोग कहीं फ्लैट खरीद लेते हैं और हम सोचते हैं कि इसमें हम किराया लगातार अर्न करते रहेंगे, लेकिन इस प्रकार की प्रॉपर्टी आदि में हम जो इन्वेस्टमेंट करते हैं उसमें हमें अच्छा रिटर्न नहीं मिलता है। तो ये है नॉर्मल इन्वेस्टमेंट और इसमें हमें जो रिटर्न मिलता है वो कितना मिलता है, तीन से आठ प्रतिशत के आसपास। लेकिन जो रियल इन्वेस्टमेंट है उसमें हमें थाउजेंड परसेंट भी इंटरेस्ट मिल सकता है, उससे अधिक भी हमें मिल सकता है। तो देखिए क्या होता है रियल इन्वेस्टमेंट, इसके बारे में हम अभी आगे वीडियो में बात करेंगे। आप इस वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों देखिए, इन्वेस्टमेंट कब करना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं फाइनेंशियल प्लानिंग की। जो फाइनेंशियल प्लानर दो लाख रुपए फीस ले रहा है उसकी जगह हम स्वयं प्लानिंग कर रहे हैं। तो देखिए इन्वेस्टमेंट की बात तो हम बाद में करेंगे। देखिए हमारा इन्वेस्टमेंट सही तब होगा जब हम सारी चीज़ें बिल्कुल प्लानिंग से करेंगे। तो पहले दो जरूरी काम हमें करने हैं। क्या करने हैं, देखिए पहला जो जरूरी काम है, आपका जो छः माह तक के जो आपके खर्चे हैं, जो आपका मंथली खर्च है, आपका परिवार का, बच्चों का, सभी चीज़ मिला करके छः माह तक के खर्च के लिए आपने फंड की व्यवस्था अवश्य कर लेनी चाहिए। क्यों? क्योंकि क्या होता है, कभी भी हमें कोई इमरजेंसी आ सकती है, तो उसके लिए हम छः माह तक के खर्च की जो फंड है उसको अवश्य अपने पास जमा कर लें। और दूसरा जरूरी काम, तीन साल से चार साल तक, ये पाँच साल छः साल भी हो सकता है, लेकिन इतना न्यूनतम है, तीन साल से चार साल तक के जो आपके खर्चे हैं उसके लिए आकस्मिक निधि होनी चाहिए आपके पास। यानी कि कुछ ऐसा पैसा होना चाहिए, अगर सपोज कीजिए आपकी नौकरी चली जाए या आपका बिजनेस खत्म हो जाए, तो उसके लिए आप तीन से चार साल तक आपको कहीं भी कोई दिक्कत ना आए और आपका जो इन्वेस्टमेंट है उस इन्वेस्टमेंट में कहीं पर भी कोई प्रभाव ना पड़े। तो पहला जरूरी काम क्या था, छः माह तक के खर्चों की व्यवस्था, क्योंकि हमारे जो दैनिक मंथली खर्चे होते हैं उसके लिए हमें एक निश्चित फंड की आवश्यकता होती है। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, जैसे एफडी हो सकती है। वैसे हम बात कर रहे थे एफडी आदि हमें नहीं करनी चाहिए, लेकिन एक थोड़ी मात्रा में एफडी अवश्य होनी चाहिए, उतनी ही मात्रा में जिससे आप अब लगभग आधे वर्ष तक का अपना घरेलू खर्च चला सकें। या आरडी हो सकती है, लेकिन ये क्या होनी चाहिए, अल्पावधि की, दो महीने, चार महीने, छह महीने की। और जो दूसरा देखिए, दूसरा जरूरी काम था तीन साल से चार साल तक के खर्चों के लिए आकस्मिक निधि होनी चाहिए, एक ऐसा फंड होना चाहिए। तो इसके लिए हमने क्या करना चाहिए, जैसे पीपीएफ है, ईपीएफ है, जीपीएफ, तो इन सब चीज़ों की हमें व्यवस्था करनी चाहिए। यहाँ पर हम यह सोच करके उस पैसे को रख सकते हैं कि अगर हमें कोई आकस्मिक ज़रूरत पड़ गई, माना किसी की नौकरी चली गई, जैसे कि आजकल कोरोना के समय में बहुत सारे लोगों की नौकरी जा रही है, या किसी का बिजनेस खत्म हो गया, तो उस परिस्थिति में इतना फंड होना जरूरी है। देखिए ये जरूरी क्यों है, पहले दो बिंदु, अगर हमने इसकी व्यवस्था नहीं की तो हमारा जो इन्वेस्टमेंट है, मान लिया हमने 20 साल के लिए कोई इन्वेस्टमेंट किया है और बीच में हमें ज़रूरत पड़ गई तो उस इन्वेस्टमेंट को हम समाप्त कर देंगे, जिससे कि हमारा बड़ा ही लॉस होगा। तो ये दो जरूरी काम करने के बाद अब हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। तो पहले जो दो जरूरी काम थे ये हमने कर लिए, अब हम बात करेंगे इन्वेस्टमेंट की। तो देखिए सबसे पहली चीज़, पुनः मैं बार बार कह रहा हूँ, देखिए हम सीधे ये नहीं कहेंगे कि आप यहाँ पैसा रख दीजिए, हम कर रहे हैं फाइनेंशियल प्लानिंग, जिसके लिए प्लानर बड़ा अच्छा अमाउंट हमसे चार्ज करते हैं। तो देखिए दो काम हमने कर लिए, अपने छः माह तक की आकस्मिक जो निधि है उसकी व्यवस्था कर ली, और अगर कहीं ज़रूरत पड़ जाए तो इस प्रकार का इन्वेस्टमेंट किया है हमने जिसमें ज़रूरत पड़ने पर हम कभी भी विड्रॉ कर सकते हैं। तो इसमें देखिए जो हमने अभी बात की थी यहाँ पर पीपीएफ, ईपीएफ, जीपीएफ आदि, ये सब इसीलिए किया कि अगर ज़रूरत पड़े तो हम इसमें से निकाल सकते हैं। लेकिन अगर सोचिए आपने कहीं प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट कर दिया यहाँ पर, तो फिर आप उसको ज़रूरत पड़ने पर तुरंत नहीं निकाल सकते हैं। आपने ज़मीन ली है तो उसको तुरंत नहीं बेच सकते हैं, या अगर आप जल्दीबाजी में बेचेंगे तो आपको उसमें लॉस होगा। तो उस, उसके लिए देखिए ये तरीके होते हैं। तो ये दो चीज़ें करने के बाद अब हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट से पहले कुछ और महत्वपूर्ण बात है, ये भी इन्वेस्टमेंट ही माना जाएगा। देखिए लोन, आज के समय में अधिकांश लोग लोन पर ही चल रहे हैं, तो लोन आपका कम से कम होना चाहिए और बुरे लोन तो बिल्कुल खत्म हो जाने चाहिए। अच्छे लोन और बुरे लोन क्या होते हैं? देखिए अच्छा लोन वो है जैसे कि आपका हाउस लोन है। अगर आपने अपने जीवन में एक मकान हमें आवश्यक है बनाना, तो उसके लिए आप जो लोन लेते हैं उसमें आपको टैक्स बेनिफिट्स भी मिलते हैं और उसका ब्याज का जो उसकी दर है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, वो भी बड़ा कम होता है, तो उसको हम बुरा लोन नहीं कहेंगे। लेकिन कुछ लोन ऐसे होते हैं, जैसे बुरे लोन क्या है, जैसे कि पर्सनल लोन आपको तेरह, चौदह, पंद्रह परसेंट से लेके पच्चीस से तीस परसेंट तक इसमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो होता है, तो उसमें हमें बहुत अधिक लॉस हो जाता है। तो पर्सनल लोन आदि आपने समाप्त कर लेने चाहिए। और क्रेडिट कार्ड का लोन जो है उसमें भी बहुत अधिक इंटरेस्ट होता है, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, पचास परसेंट, साठ परसेंट तक। तो क्रेडिट कार्ड आजकल पूरी दुनिया क्रेडिट कार्ड में चल रही है। आप कहीं किसी भी बैंक से क्रेडिट कार्ड ले लें और उसके बाद आप जितना चाहे खर्च करें, लेकिन पेमेंट जब करना पड़ेगा, जब पेमेंट नहीं कर पाएंगे तो आपको बहुत अधिक मात्रा में इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। तो इसे कहा जाता है बुरे लोन। तो बुरे लोन आपके अवश्य समाप्त हो जाने चाहिए।
दूसरी बात आती है बीमा की, इंश्योरेंस। तो बीमा बड़ा ही महत्वपूर्ण है। देखिए, हम बात कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट की, तो बीमा, अब देखिए यहाँ पर बीमा जो है इसमें बहुत अधिक कंफ्यूजन है हमारे देश में, खासकर बीमा बहुत बहुत आवश्यक है, लेकिन केवल और केवल टर्म इंश्योरेंस होना चाहिए। देखिए, अभी अब हम आपसे बात करें तो आपके पास किस प्रकार का इंश्योरेंस है? अधिकांश लोगों के पास भारत में टर्म इंश्योरेंस नहीं होता है, बल्कि उसकी जगह होता है इंडाउमेंट इंश्योरेंस, बंदोबस्ती बीमा। तो ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास आज पहले से बहुत सारी पॉलिसियां हैं तो सोचिए कि उनको या तो चल रहे हैं, लेकिन नई पॉलिसी आप बंदोबस्ती बिल्कुल मत कीजिए, उसकी जगह टर्म इंश्योरेंस कीजिएगा। तो देखिए, टर्म इंश्योरेंस और इंडाउमेंट पॉलिसी, बंदोबस्ती बीमा में क्या अंतर होता है? टर्म इंश्योरेंस में आपको बहुत अधिक बीमा धन मिलता है, बहुत कम प्रीमियम होती है और इसमें कमीशन नहीं होता है या ना के बराबर होता है, एक परसेंट दो परसेंट एजेंट का। इसीलिए आपको कोई भी टर्म इंश्योरेंस सजेस्ट नहीं करता है। और इसी की जगह देखिए, इंडाउमेंट इंश्योरेंस जो होता है इसमें बीमा धन बहुत कम मिलता है और आपको प्रीमियम जो है इसमें बहुत अधिक देना पड़ता है और इसमें कमीशन भी, जो एजेंट का कमीशन है वो भी बहुत अधिक होता है, तो कभी-कभी तीस प्रतिशत पैंतीस प्रतिशत तक होता है। तो सोचिए, अगर आप मान लिया एक लाख रुपए का प्रीमियम दे रहे हैं इंडाउमेंट इंश्योरेंस में और उसमें तीस परसेंट एजेंट को मिल गया, तो लगा लीजिए आपका एक लाख में से तीस हजार रुपये तो एजेंट को मिल गया, आपका इन्वेस्टमेंट कितना हो रहा है? केवल सत्तर हजार। जबकि जो हम टर्म इंश्योरेंस की बात कर रहे थे, यहाँ आप जो प्रीमियम देंगे उसमें अगर एक परसेंट कमीशन चला भी गया तो उससे आपके इन्वेस्टमेंट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बीमा में टर्म इंश्योरेंस की बात हम जो कर रहे थे, टर्म इंश्योरेंस जो भी आपकी एनुअल इनकम है, मान लिया आप एक महीने में पचास हज़ार रुपये कमाते हैं तो साल भर आपकी इनकम हो गई छः लाख रुपए और बीस साल में एक करोड़ बीस लाख रुपए। तो आपको अपने जो एनुअल इनकम है उसका लगभग कम से कम बीस गुना टर्म इंश्योरेंस होना आवश्यक है। लेकिन हम इसमें बहुत बड़ी गलती करते हैं, हमारा टर्म इंश्योरेंस कभी भी इतना नहीं होता है। बीमा इसीलिए होता है, अगर किसी व्यक्ति को कुछ हो जाता है तो उसके परिवार को किसी भी प्रकार का कोई फाइनेंशियल क्राइसिस का सामना न करना पड़े, कोई आर्थिक दिक्कतों का सामना न करना पड़े, तो उसके लिए टर्म इंश्योरेंस बहुत ज़रूरी है। लेकिन हम इसके स्थान पर क्या करते हैं, हम ले लेते हैं इंडाउमेंट इंश्योरेंस। तो इसमें बहुत अधिक प्रीमियम देना पड़ता है। आपको मान लिया एक लाख रुपये यहाँ पर हम प्रीमियम देंगे और उसमें हमारा बीस लाख, पच्चीस लाख या तीस लाख तक का ही केवल रिस्क कवर होगा, बीमा हमारा होगा। जबकि अगर हम कोई भी term plan, pure term plan लेना चाहें तो आजकल बहुत सारे ऑनलाइन ऐसे इंश्योरेंस हैं जिसमें अगर आपकी एज 25 से 30 साल है तो आप 8 से दस हज़ार रुपये में एक करोड़ रुपए का इंश्योरेंस बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। अगर आपकी मंथली इनकम पचास हज़ार है तो आपका एक करोड़ का बीमा होना बहुत आवश्यक है। तो टर्म इंश्योरेंस क्या होता है, एंडोमेंट इंश्योरेंस क्या है, इनमें क्या अंतर होता है, इसके बारे में एक विस्तृत वीडियो अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं निश्चित ही शीघ्र ही उस पर एक वीडियो अवश्य बनाऊंगा। तो ये ध्यान रखिएगा, हमें टर्म इंश्योरेंस अवश्य लेना चाहिए और हमारी जो सालाना आय है उसका कम से कम बीस गुना होना आवश्यक है।
इसके बाद बीमा के अंतर्गत ही एक तीसरी महत्वपूर्ण चीज़ है स्वास्थ्य बीमा, हेल्थ इंश्योरेंस। ये बहुत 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 आवश्यक है। जो टर्म इंश्योरेंस की हमने बात की उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों देखिए अधिकांश क्या होता है, अधिकांश इंडिया में हम लोग स्वास्थ्य बीमा पर ध्यान नहीं देते हैं। हम सोचते हैं कि हमें तो आज कुछ नहीं हुआ है, लेकिन सोचिए हम इतनी बातें कर रहे हैं किसकी इन्वेस्टमेंट की, लेकिन अगर किसी को, परिवार के किसी भी सदस्य को कोई बड़ी मेजर प्रॉब्लम हो गई, कोई बड़ी इंजरी हो गई या कोई बड़ा रोग लग गया, तो जो सारी हमारी बचत है वो एक बार में ही साफ हो जाएगी। आपको एक हफ्ता भी नहीं लगेगा। आपकी पिछले वर्षों की 20-25 साल की जो भी जमा पूंजी है, अगर आपने हेल्थ इंश्योरेंस नहीं लिया है तो वो सारी की सारी आपकी चली जाएगी। साथ ही आपको आगे आने वाले समय के लिए भी बहुत बड़े कर्ज में भी फंसा सकती है। तो इसके लिए बहुत ही कम प्रीमियम में हम अच्छा खासा पूरे परिवार का हेल्थ इंश्योरेंस भी ले सकते हैं। तो बीमा पॉलिसी भी, स्वास्थ्य बीमा जो है बहुत ही ज़रूरी है, बहुत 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 आवश्यक है। तो बड़ी बीमारी आदि पर ये सारी जमा पूंजी खत्म कर देता है और हमें बहुत बड़े कर्ज में धकेल देता है। लेकिन हम सोचते हैं कि छोटी सी प्रीमियम इसमें लग रही है, इसको भी हम नज़रअंदाज कर देते हैं, जो कि हमें नहीं करना चाहिए। इसके बाद हम आगे बात करते हैं टैक्स प्लानिंग। जी हाँ, तो अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट हैं और टैक्स के दायरे में आते हैं तो आपको टैक्स प्लानिंग भी ज़रूर करनी चाहिए। बचत के जो भी साधन हैं, जैसे सेक्शन एट्टी सी है जिसमें आपका एल आई सी के प्रीमियम आदि है, बच्चों की ट्यूशन फीस है, आर डी आदि, ये सारी चीज़ें जो भी हैं, इन सब का आपको ज्ञान होना चाहिए। आप कम से कम डेढ़ लाख रुपए तक इसमें बचत अवश्य करें। साथ ही N P S new pension system के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि इसमें आपको पचास हज़ार की section eighty C C D one B के तहत अतिरिक्त छूट मिल सकती है। साथ ही हाउस लोन इंटरेस्ट भी टैक्स प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा माध्यम है, इसमें दो लाख तक की पूरी छूट हमें मिल जाती है टैक्स के लिए। और साथ ही हेल्थ इंश्योरेंस जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, उसका जो प्रीमियम है इसमें भी हमें सेक्शन एट्टी सी के अलावा डेढ़ लाख के अलावा भी बहुत अलग से छूट मिलती है स्वयं के बीमा लेने पर, साथ ही अपने माता पिता के लिए अलग अलग दरें उसमें निर्धारित है। तो इन सब चीज़ों को मिला करके अगर हमें टैक्स का, टैक्स से संबंधित जो भी सेक्शन है, जो भी धाराएं हैं, उनके बारे में अच्छा ज्ञान है तो हम टैक्स की बहुत अच्छी बचत कर सकते हैं। और इसके लिए अगर आपकी नौ लाख तक की इनकम है और आपको ये सारी चीज़ों के बारे में पता है तो आप नौ लाख तक भी टैक्स फ्री इनकम आप ले सकते हैं, उसमें आपको किसी भी प्रकार का कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। किस प्रकार से होगा इस पर भी अगर आपके नीचे कमेंट आएंगे तो मैं अवश्य एक वीडियो बनाऊंगा। तो टैक्स प्लानिंग भी हमने करनी आवश्यक है। अब हम देखिए चौथा पॉइंट जो है हमारा इन्वेस्टमेंट का, उस पर बात न करके पहले हम बात कर लेते हैं रिटायरमेंट प्लानिंग की। जी हाँ, रिटायरमेंट आज के समय में अधिकांश जो भी कर्मचारी हैं या कोई प्राइवेट सेक्टर में है तो उनकी पेंशन, उनके बुढ़ापे का जो सहारा होता है उसके बारे में उन्हें कोई पता नहीं है। तो रिटायरमेंट प्लानिंग भी बहुत आवश्यक है। एनपीएस क्या है, न्यू पेंशन सिस्टम, इसमें टीयर वन अकाउंट क्या है, टीयर टू अकाउंट क्या है, इसके बारे में हमें पता होना चाहिए।
एनपीएस और टीयर वन तथा टीयर टू से संबंधित एक वीडियो जल्द ही मैं आपके सामने लेकर के आऊँगा। और साथ ही हमें अटल पेंशन योजना के बारे में भी पता होना चाहिए कि अटल पेंशन योजना क्या है। यह भी एक बहुत अच्छी पेंशन योजना है। इसमें आप बहुत नाम मात्र की प्रीमियम जमा करके अपने बुढ़ापे के लिए, अगर आपके पास कोई अन्य साधन नहीं है रिटायरमेंट के लिए, तो इस योजना में भी आप सम्मिलित हो सकते हैं। अटल पेंशन योजना के बारे में भी आने वाले समय में एक वीडियो आपके समक्ष लेकर के आऊँगा। तो अब हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट, सबसे महत्वपूर्ण। अभी हमने इन्वेस्टमेंट की बातें की, उससे संबंधित वो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, तभी हम अपने धन को कहीं भी लगा सकते हैं। तो देखिए, इन्वेस्टमेंट में सबसे महत्वपूर्ण जो होती है इन्फ्लेशन, महँगाई जो होती है उसका ध्यान हम नहीं रखते हैं। हम लोग देखिए जैसे एफडी कराते हैं, मान लिया आपने पाँच प्रतिशत वर्तमान समय में जो एफडी की दरें अधिकांश नॉर्मल चल रही हैं, पाँच परसेंट छः परसेंट, अगर हमने उस दर से एफडी कराई तो क्योंकि अगर हमने इन्फ्लेशन का ध्यान नहीं दिया तो उस एफडी में हमें कोई लाभ नहीं मिलेगा। देखिए अभी वर्तमान में इंडिया इन्फ्लेशन रेट देखिए कितना है, 6.93%। इसका मतलब समझ रहे हैं आप, अगर हमने आज की डेट में मान लिया एक लाख रुपए जमा किए और एक साल के बाद अगर यही इन्फ्लेशन रेट रहा तो उसकी वैल्यू जो है 6.93% कम हो जाएगी। यानी कि आप साधारण शब्दों में ऐसे भी समझ सकते हैं, अगर कोई वस्तु अभी आपको एक लाख रुपए की मिल रही है तो एक साल बाद वो आपको एक लाख छः हज़ार नौ सौ तीस रुपये की मिलेगी। जबकि अगर आपने पाँच परसेंट में एफडी की है तो आपको कितना उसमें मिलेगा इंटरेस्ट, एक लाख पाँच हज़ार केवल। जो आपकी जो वैल्यू है वो कम हो रही है। आप ये सोच रहे हैं मुझे पाँच परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है, लेकिन आप ये सोचिए आपकी वैल्यू, आपके पैसे की वैल्यू घट रही है। साथ ही इसमें हमारा जो ब्याज है उस पर टैक्स भी लगता है। अगर आप तीस परसेंट के दायरे में आते हैं तो फिर तो आप सोचिए कि आपको कितना घाटा होगा। तो इस प्रकार की जो भी हमारी बचत योजनाएँ होती हैं उसमें हमें इन्फ्लेशन को अवश्य ध्यान में रखना होगा। हम इन्फ्लेशन का ध्यान कभी भी किसी भी बचत करने में नहीं रखते हैं। दूसरी चीज़ है cost of living. Cost of living क्या है, देखिए cost of living in India is 65.77%, जबकि देखिए यूनाइटेड स्टेट आदि में इससे ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर हमारी कॉस्ट ऑफ लिविंग का मतलब है, सपोज कीजिए अभी आप मान लिया एक हज़ार रुपये खर्च करते हैं तो एक साल बाद आपका जो खर्च होगा वो एक सौ पैंसठ रुपये हो जाएगा। तो सोचिए अगर आप कोई भी बचत योजना में बचत कर रहे हैं तो एक साल बाद आपको कितना मिलेगा और कॉस्ट ऑफ लिविंग क्या होगी, ये भी हमें समझना आवश्यक होगा। तो अब इन्वेस्टमेंट के जो सबसे महत्वपूर्ण तरीके हैं, देखिए शुरू में हमने बात की थी जो हमारा नॉर्मल इन्वेस्टमेंट है जैसे कि सेविंग, एफडी, गोल्ड आदि, उसकी जगह पर देखिए अब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि जो अच्छे तरीके हैं इन्वेस्टमेंट के, जैसे कि Sovereign Gold Bond. तो इसके बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा। इसके बारे में मेरा एक वीडियो है, उसको अब आप अवश्य देखिएगा। देखिए Sovereign Gold Bond क्या होता है, इसमें जो आप सोना खरीदते हैं, अगर आप फिजिकल फॉर्म में सोना खरीदते हैं तो उसमें आपको जो उसकी वैल्यू होगी वो मिलेगी, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, जो सोने की वैल्यू है उसके साथ साथ आपको ढाई परसेंट पर एनम का फिक्स इंटरेस्ट भी मिलता है।
निवेश का जो दूसरा तरीका है वो है प्रॉपर्टी में निवेश करने का। आप रियल इस्टेट में भी निवेश कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर यह ध्यान रखना चाहिए कि अगर आपका टाइम होराइजन काफ़ी लंबा है, आप लंबे समय के लिए निवेश करते हैं तो तभी आप प्रॉपर्टी में निवेश करें। लेकिन अगर आपका नज़रिया कम अवधि का है, आपके पास समय कम है निवेश करने के लिए, तो आप प्रॉपर्टी में कदापि निवेश न करें, क्योंकि अगर आपको अचानक ज़रूरत पड़ गई तो आपको जो आपकी प्रॉपर्टी है उसका बहुत कम दाम मिलेगा, आपको उसमें कोई लाभ नहीं होगा। तो एक तो लंबे समय के लिए ही निवेश करें प्रॉपर्टी में अगर निवेश करना है, वो भी बहुत सीमित मात्रा में। साथ ही एक बात ध्यान रखने की है कि आप कभी भी मकान में निवेश न करें। अगर आप अपने रहने के लिए मकान में निवेश कर रहे हैं तो वो तो ठीक है, क्योंकि उसमें आपको बहुत कम ब्याज दर लगती है, साथ ही आपको टैक्स बेनिफिट्स भी मिलते हैं। लेकिन उसमें आप अगर ये सोचें कि मैं इसको किराए में लगा दूंगा तो आपको जो उसमें किराया मिलेगा वो बहुत कम मिलेगा और उसका मकान का लगातार डेप्रिसिएशन होते जाता है। तो इसीलिए मकान में निवेश करना बिल्कुल भी बुद्धिमानी का काम नहीं है। इसी प्रकार देखिए, हमें एक चीज़ और ध्यान रखनी चाहिए कि गर्दन से जो नीचे का शरीर का हिस्सा है उसमें हमें कम से कम इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और गर्दन से ऊपर के हिस्से में हमें अधिक इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। मतलब हमें बड़ा मकान होना चाहिए, बड़ी कार आदि में यह विचार हमें नहीं करना चाहिए और इसमें हमें सीमित मात्रा में ही इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अगला जो महत्वपूर्ण तरीका है वो है शेयर मार्केट। शेयर मार्केट में मैं आपको यहाँ पर एक चेतावनी देना चाहूँगा कि बहुत अधिक रिस्क है, लेकिन अगर आप अच्छे जानकार हैं, एक अच्छा आप रिसर्च करते हैं, आपके अंदर काफ़ी धैर्य है और आप पेशेंस रखते हैं, साथ ही आप भीड़ के साथ नहीं चलते हैं और पूरी रिसर्च के साथ आप इस फील्ड में जाते हैं, तो यहाँ पर भी आप बहुत अच्छा गेन प्राप्त कर सकते हैं। जो मैंने आपको शुरू में बताया रियल रियल इन्वेस्टमेंट, तो यहाँ पर आप ten thousand, twenty thousand percent तक भी आप यहाँ पर गेन कर सकते हैं। देखिए एक उदाहरण यहाँ पर सिम्फनी ने जो है पिछले कुछ सालों में बीस हज़ार प्रतिशत का रिटर्न दिया। देखिए एक साल का ही यहाँ पर एग्जाम्पल दे रहे हैं। यहाँ पर सिम्फनी ने जो दस सौ पचानवे रुपये का शेयर था वो इस समय वर्तमान में बढ़कर के यहाँ पर देखिए उनतीस दिसंबर 2000 को बासठ हज़ार उन्नीस रुपये का हो गया है। अर्थात आपका जो दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट था वो दो दशमलव सत्रह करोड़ हो गया उन्नीस साल में। तो देखिए इस प्रकार का भी इन्वेस्टमेंट शेयर मार्केट में मिलता है। अगर आपको इसकी जानकारी नहीं है तो एक इसका और तरीका है mutual fund, उसमें भी आप सिप के माध्यम से, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के माध्यम से भी आप निवेश कर सकते हैं और ये पाँच सौ रुपये से भी प्रारंभ होता है। और mutual fund के बारे में आपको अधिक जानकारी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक में उसका वो यहाँ पर लिंक दिया है, आप उसमें क्लिक करके mutual fund के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार एक निवेश का तरीका है कमोडिटी मार्केट, जैसे गोल्ड, सिल्वर, एग्री कमोडिटी में भी आप निवेश कर सकते हैं। तो पुनः देखिए, गर्दन से नीचे के हिस्से में हमें कम से कम इन्वेस्टमेंट करनी है और गर्दन से ऊपर के हिस्से में हमें अधिक इन्वेस्टमेंट करनी है। तो इससे सबसे अच्छा तरीका क्या है, हमें विलासिता की वस्तु में बहुत कम निवेश करना चाहिए, जैसे गाड़ी है, मकान है, मोबाइल है, लैपटॉप है, इस पैसे को हम दूसरी जगह लगाएं, गर्दन के ऊपर के हिस्से में। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, जैसे कि अच्छी किताबें खरीद सकते हैं, अपने नॉलेज में निरंतर वृद्धि करते रहें और साथ ही इसके लिए किताबें पढ़ने के साथ साथ नॉलेज में वृद्धि करेंगे। साथ ही हम अपना बड़ा माइंडसेट बनाएं, जीवन के गोल बड़े करें और बड़ा लक्ष्य निर्धारित करें, उसी के अनुसार हम निरंतर तैयारी करें। साथ ही किसी भी फील्ड में हमें निरंतर प्रैक्टिकल नॉलेज भी गेन करना पड़ेगा। तो ये है वो सबसे अच्छा तरीका, अपने गर्दन से ऊपर के हिस्से में हमें निवेश करना है। और ये निवेश इस प्रकार से होगा, अगर हमारा मस्तिष्क सही है और हम अपनी लगातार जो हमारी नॉलेज है उसमें वृद्धि करते जा रहे हैं, तो हम जो एक गलत तरीके से हमारा पैसा जो है उसको अनावश्यक खर्च करते हैं विलासिता की वस्तु में, तो उस तरफ से भी हमारा ध्यान हटेगा। साथ ही हम उसको पूरी रिसर्च के साथ सही जगह पर, सही स्थान पर हम निवेश करेंगे।
फ्रेंड, आज हमने जाना हमें जो मेहनत से कमाया हुआ धन है उसको कहाँ पर इन्वेस्ट करना है, ये बहुत जरूरी है। तो ये जो तरीके मैंने इस वीडियो में आपको बताए, अगर आपको इससे संबंधित कोई भी क्वेरीज हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ट्विटर, फेसबुक आदि में। और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को अवश्य नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके सामने दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि इस प्रकार के महत्वपूर्ण और आपके जीवन के लिए बड़े उपयोगी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।